नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे अमीरात डी ट्वेंटी का मैच नंबर नाइन जो खेला जाएगा F U J versus E M B टीमों के बीच में। और इस मैच का वेन्यू रहेगा Dubai international cricket stadium Dubai में। यह मुकाबला आज दोपहर तीन बजे स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल आपको एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो इस वेन्यू पे पेसर गेंदबाजों को मिलती है। वहीं दोस्तों इस विकेट के ऊपर चेज करना है वो काफी ज्यादा इजी रहता है। जो टीम यहाँ पे टॉस वोन करेगी वो यहाँ पे पहले बॉल फर्स्ट करना पसंद करेगी और जो टीम आपको सेकंड इनिंग में बैटिंग करवा के देगी उस टीम के जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है वो आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और इस स्कोर की बात की जाए तो 140 से 150 के समथिंग आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों इस वेन्यू की एक्सपर्टों द्वारा प्रोवाइड जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी और इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल सजेशन रहेगा आफ्टर टॉस हुए लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल है वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। दस मैचों में से आठ मैचों की स्मॉल लीग की अल्ट्रा क्लीन स्वीप टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे बिल्कुल फ्री प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम है वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा गाइज। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी एफ यू जे की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। तो एफ यू जे की टीम ने इस सीजन तीन मैचेज खेले, स्टार्टिंग के दोनों मैच अपने वोन करके, वही कल वाला लास्ट मुकाबला है वो चार विकेटों से दुबई के अगेंस्ट लॉस करके आ रही है। और एफ यू जे की टीम की तरफ से आपको लास्ट मुकाबले में वसीम मोहम्मद है वो ओपन करवाते हुए नजर आए, लेकिन दोस्तों इस टीम का जो टॉप ऑर्डर है वो ऑलमोस्ट हर मैच में चेंज होता रहता है। लास्ट मुकाबले में वसीम मोहम्मद ओपन कराने के लिए नौ बनाए, चार ओवर की बॉल डाली, दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला, दो ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। लेकिन वसीम मोहम्मद आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस आपको बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। रोशन मुस्तफा ने लास्ट मुकाबले में कम किया, सात रन बैटिंग के साथ किए, चार ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। लेकिन दोस्तों डी टेन में ये बाईस की ओर से रन कराते हैं, साथ साथ अभी तक ये छब्बीस मैचों में चौंतीस विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो रोशन मुस्तफा भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग और प्लस बॉलिंग दोनों करवा के देंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। आसिफ खान लास्ट मुकाबले में नंबर तीन पे बैटिंग करवाने के लिए सताइस बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में ओपन करवाते हुए एक सौ तीन रन की इनिंग खेली। आसिफ खान की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली, इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन वो ट्राई करके चल सकती हूँ। अगर दोस्तों एफ यू जे का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में वसीम मोहम्मद हो गया, रोशन मुस्तफा हो गया और आसिफ खान हो गया, तीनों प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, तीनों को आप अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो।
वहीं बात की जाए मोहम्मद उस्मान की तो लास्ट मुकाबले में पंद्रह, सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला, फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है। अगर एफ यू जे का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में इंपॉर्टेंट रहेंगे, बाकी सेकंड इनिंग में आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। हमीद खान का दोस्तों बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहने वाला है, फॉर्म भी काफी ज्यादा फ्लॉप चली है, तो एक रिस्क की पिक आपके लिए रहेगी, तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हूँ। वसीम शाह को सीधा सीधा ड्रॉप करके चला। अबुल गफर लास्ट मुकाबले में बीस बनाए, एक ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में कंप्लीट चार चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए दो दो विकेट निकाल के दिए। अबुल गफर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चलिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अबुल गफर को कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। मैथ्यू चार्ल्स का बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा, तो सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क आप अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। बात की जाए दोस्तों मोहम्मद उजैर खान की तो लास्ट मुकाबले में अट्ठाईस बनाए प्लस चार ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। मोहम्मद उजैर खान की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चलिए, कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, जरूर से कवर करके अपनी स्मॉल लीग की टीम में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हूँ। हैरी वेरवाल लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन स्टार्टिंग के दोनों मुकाबले में चार चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए तीन तीन विकेट निकाल के दिए। फॉर्म अच्छी चलिए, इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हूँ। अकीफ रज्जा ने लास्ट मुकाबले में तीन ओवर की बॉल डाली, एक विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। अकीफ रज्जा की भी फॉर्म काफी लाजवाब चलिए, इंपॉर्टेंट रहने वाले, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। अगर दोस्तों एफ यू जे का team first inning sorry guys second inning में बैटिंग करवाता है, उस कंडीशन में वसीम मोहम्मद हो गया, रोशन मुस्तफा हो गया, अफीफ खान हो गया, इन चारों प्लेयरों तीनों प्लेयरों को आप अपनी टीम में सीधा सीधा कवर करके चल सकते हो। फिर नीचे दोस्तों देखोगे तो अबुल गफर हो गया, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, मोहम्मद उजैर खान हो गया, साथ साथ हैरी बेरवाल, इन तीनों प्लेयरों को भी आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, या फिर अफीक राजा भी आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं सेकंड इनिंग में अगर एफ यू जे का टीम बॉलिंग बैटिंग करता है उस कंडीशन में। बाकी दोस्तों एफ यू जे की टीम की तरफ से बेंचेज में मुझे लगता नहीं है कोई भी चेंजेस होगा, अगर कोई भी चेंजेस होता है तो उस प्लेयर का रिकॉर्ड हम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा देंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल दो सौ लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम फाइनल सजेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी ई एम बी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो ये टीम अपना पहला मुकाबला वो वोन करके आ रही है, लास्ट के दोनों मैचेज है वो लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से आपको जेर फरीद जवार फरीद है वो आपको ओपन करवा के दे रहे हैं। लास्ट मुकाबले में सोलह सेकंड लास्ट मुकाबले में चौवालीस रन की इनिंग खेली, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी जवार फरीद, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। वृत्ति अरविंद भी आपको ओपन करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली है, तो जुआर फरीद और वृत्ति अरविंद दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले, जरूर से कवर करके चला।
रिजवान सीपी लास्ट मुकाबले में बारह बनाए, जीरो पॉइंट एक ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले में फ्लॉप रहे, थर्ड लास्ट मुकाबले में उनचालीस बनाए, प्लस तीन ओवर की बॉलिंग डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए। तो सीपी रिजवान इंपॉर्टेंट रहेंगे जीएल में, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन है वो अपनी टीम में आप ट्राई करके चल सकती हो। अली शान सरफू लास्ट मुकाबले में 62, सेकंड लास्ट मुकाबले में 55 रन की इनिंग खेली, फॉर्म अच्छी चली, इंपॉर्टेंट रहने वाली, जरूर से कवर करके चल सकती हो। अगर दोस्तों ईएमबी का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करवाता है तो उस कंडीशन में जुआर फरीद, वृत्या अरविंद हो गया, सीपी रिजवान और अली शान सरफू, ये चारों प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले। चारों प्लेयरों को आप जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। फर्स्ट इनिंग में वृत्या अरविंद हो गया, साथ साथ सीपी रिजवान और शान सरूफू को कवर करके चला। फर्स्ट इनिंग में आप जुआर फरीद को ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। एफ नवाब ऑरेंज पिक रहेगी, जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। विष्णु सुकुमारन की बात की जाए तो एक रिस्की पिक रहने वाली है, सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से आप काफी आसानी से ले सकती हो। एफ राजुद्दीन की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, लास्ट के दोनों मैचेज में चार चार ओवर की बॉलिंग डालती हुई दो दो विकेट निकाल के दे चुके हैं, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। संचित शर्मा लास्ट मुकाबले में कमबैक किया, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया, ऑरेंज पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। आदित्य सेठी को आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। बात की जाए दोस्तों यहाँ पे मती खान की, तो लास्ट मुकाबले में दो, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक और थर्ड लास्ट मुकाबले में चार विकेट निकाल के दिए। कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, तो मतीउल्लाह खान आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। जुआद खान ने लास्ट मुकाबले में दो, सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस और थर्ड लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया। जुआद खान भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इन दोनों बॉलरों को आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों ईएमबी की टीम की तरफ से भी बेंचेस में कोई भी अपडेट आएगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं कुछ हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में और क्या रहेगी आज के इस मैच की हमारी स्मॉल लीग की डेमो टीम। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की सेक्शन में वृत्ति अरविंद आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में वृत्ति अरविंद को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। ऐसा है वो आपके लिए रिस्की रहने वाले हैं, तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से आप काफी आसानी से ले सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए मोहम्मद उस्मान है, तो दोस्तों इस प्लेयर का ना तो बैटिंग ऑर्डर कंफर्म रहता है ना बॉलिंग ऑर्डर कंफर्म रहता है। अगर एफ यू जे का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करवाता है तो उस कंडीशन में अपनी जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कवर करके चल सकती हो। बाकी सेकंड इनिंग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। आसिफ खान है एक मैच में ओपन कराने के लिए, उस मैच में एक सौ तीन रन की इनिंग खेली और दो मैचेज में नंबर तीन पे बैटिंग करवा के दे रहे हैं। फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो।
बात कीजिए दोस्तों एम फराजुद्दीन की, तो इस प्लेयर की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली, हालांकि बैटिंग में तो इतना अच्छा नहीं करवा के दे रहे हैं, लेकिन बॉलिंग आपको कंफर्म तीन से चार ओवर की डाल के देंगे। लास्ट के दोनों मैचेज में दो दो विकेट निकाल के दिए, तो फराजुद्दीन को आप कवर करके अपने स्मॉल लीग की टीम में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन वो ट्राई करके चल सकती हूँ। अलीशान सरफू की बात कीजिए तो लास्ट के दोनों मैचों में हाफ सेंचुरियां लगा के दे चुके हैं। नंबर चार पे आपको बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। एस नवाब है, एक ऑरेंज पिक रहेगी, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। हमीद खान को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। विष्णु सुकुमारन की बात कीजिए तो दोस्तों ओनली जीएल ट्राई करके चलो, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। जड फरीद भी आपके लिए रिस्क रहेंगे तो सीधा सीधा ड्रॉप करके चल सकती हो। बात की जाए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में वसीम मोहम्मद है, लास्ट मुकाबले में ओपन कराने के लिए बैटिंग में नौ बनाए प्लस चार ओवर की बॉलिंग डालती हुए दो विकेट निकाले। हालांकि सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला और विकेट में भी इन्हें विकेट बॉलिंग में इन्हें विकेट नहीं मिला। लेकिन वसीम मोहम्मद है दोस्तों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के दे रहे हैं, प्लस आपको तीन से चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। रोशन मुस्तफा ने लास्ट मुकाबले में कमबैक किया, बैटिंग में सात बनाए, ओपन करवाते हुए प्लस चार ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। लेकिन रोशन मुस्तफा भी आपको ओपन या फिर नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवा के प्लस आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। सीपी रिजवान लास्ट के दो मुकाबले में इतना अच्छा नहीं करवा के पाए नहीं करवा पाए हैं, लेकिन स्टार्टिंग वाले मैच में उनचालीस बनाए प्लस चार ओवर की बॉल डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए। सीपी रिजवान आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवा के दे रहे हैं हर मैच में, इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में आप ट्राई करके चल सकती हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए संचित शर्मा लास्ट मुकाबले में कमबैक किया, दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए, सॉरी गाइस तीन ओवर की बॉलिंग डालते हुए एक विकेट निकाल के दिया, ऑरेंज पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकती हो। मोहम्मद उजैर खान की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, लास्ट मुकाबले में दो, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया, थर्ड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाले, फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। आदित्य रेड्डी को ओनली जीएल ट्राई करके चला, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकती हो। हैरी बेरवाल लास्ट वाले मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन स्टार्टिंग के दोनों मैचेज में चार चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए तीन तीन विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट रहने वाले जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। जुवैदुल्ला को ओनली जीएल ट्राई करके चलो, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। एम खान की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, इस बॉलर ने इस सीजन काफी लाजवाब करवा के दिए, तीन मैचेज में अभी तक ये छह विकेट सॉरी गाइस सात विकेट निकाल के दे चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में एन खान को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। अबुल गफूर की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली है, ये भी आपको हर मैच में कम से कम दो विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो अबुल गफर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल सजेशन रहेगा आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा गाइज। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो फिलहाल के लिए दोस्तों देखोगे तो यहाँ पे आसिफ खान को अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चलाऊं। वाइस कैप्टन दोस्तों देखोगे तो सरफू आपके लिए बढ़िया रहेंगे, स्मॉलिंग में ट्राई करके चल सकते हो। फराजुद्दीन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले स्मॉलिंग में वीसी के लिए। वहीं सीपी रिजवान, वसीम मोहम्मद और यहाँ पे रोशम मुस्तफा को जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। वसीम मोहम्मद स्मॉलिंग में वीसी और सीपी रिजवान भी स्मॉलिंग में वीसी की बढ़िया चॉइस रहेगी। बाकी सीपी रिजवान और यहाँ पे वसीम मोहम्मद को आप स्मॉलिंग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन वो ट्राई करके चल सकते हो। हालांकि थोड़ी सी रिस्क की पिक आपके लिए इस मैच में रहने वाली है, लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों अपना वीसी है वो एम खान को ट्राई करके चलाऊं। वहीं हैरी वाले जरूर जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन इस प्लेयर को ट्राई करके चल सकते हो। अबुल गफर भी आपके लिए जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच में। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो भी फाइनल टीम रहेगी वो डेमो टीम में आपको एक से दो चेंज है वो देखने को मिल सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।